हमेशा से दोस्तों जो 50mm का lens रहा है ना सबका चहीता lens रहा है दोस्तों और बात करें एक best prime portrait lens के बारे में तो जाता तर लोग यही कहेंगे कि भाई 50mm का lens बहुती बढ़िया बहुती best lens है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम review करने जा रहे है Nikon के prime lens का जो है Nikon Z50mm F1.8 तो दोस्तों इस्टाग्राम पे भी आप लोगों का बहुत ज़दा प्यार सपोर्ट मिल रहा है साथ ही साथ चैनल ने 10,000 subscriber family भी complete कर लिया है तो आप सभी लोगों का दिल से शुक्रिया ऐस का जो performance है ना मुझे बहुत ही बड़ी अला काफी ज़दा ultimate lens है दोस्तों इस lens को खासकर Nikon के full frame mirrorless camera के लिए बनाया गया है लेकिन अगर आप इस lens को यूज करना चाहते है Nikon के APS-C camera में जो mirrorless camera है like Nikon का Z30 camera Nikon का Z50 या ZFC camera तो आप उन camera में भी यूज कर सकते है और अभी मैं मैंने हाल फिलाल में Nikon Z30 के साथ especially Nikon के 50mm f1.8 का review शेयर किया अपके साथ उस वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है तो आई बटन पर लिंक दे दूँगा आप जरूर जाके देख लेना especially अगर आप wedding purpose से एक entry model के साथ देखना चाहते हैं कि यार कैसा perform मुझे मिलने वाल अब S-Line से आप इतना समझ जाएए कि जो उनका elements की जो quality है वो बहुत ज़्यादा superior है बहुत ज़्यादा improvement है अगर compare की जाए जो उनके non S-Line के lenses होते हैं उनके मुकाबले साथ ही दोस्तों मैं बात करूँ इसकी aperture की तो बहुत wide open aperture है f1.8 के साथ आता है इसका मतलब है इसक contrast है जो इसका bokeh effects है ठीक है और 1.8 block lenses होते हैं जो की बहुत ज़्यादा fast और accurate होते हैं दोस्तों तो अब बात करते हैं सबसे important चीज़ के वारे में जो की है lens का elements अब lens की elements की बात करो तो देखें यहाँ पे 12 elements 9 group में design किये गए हैं और यहाँ पे अगर मैं बात करू elements की तो देखें इसमें nano crystal coating दी गई है जो की light और flare को control करती है ठीके lens में पढ़ने वाले जो reflection होते हैं ठीके light के flares होते हैं उनको control करती है साथी साथ यूज किया गया है दो ED glass और साथी साथ यूज किया गया है दो spherical elements अब ED glass की बात करो जो की होता है extra low dispersion glass अब मैं यहाँ पे थोड arithmetic या abrasion जो light होती है उसको बहुत जादा control करती है तो दोस्तों यहाँ पर मैं थोड़ा और explain करना चाहूंगा तो आप ऐसे समझ सकते हो अगर आपने कभी अपने subject के एकदम उपरी हिस्से में अगर देखा होगा सते में देखा होगा तो काफी सारे colors वहाँ पर देखने को मि d glass साथी साथ बात करो इसमें दो एसफेरिकर elements का भी यूज किया गया है और दोस्तों यह ऐसा optical है जहां पर आपका जो optical को ना यह काफी सादा compact और light weight कर देता अब इसके मतलब से होता क्या है कि जो lens होता है compare करें हम dslr के lenses से तो बहुत जादा compact and light weight होते हैं साथी साथ दोस जिसमें distortion भी बहुत जादा होती है तो इसको भी बहुत जादा control करता है साथ इसमें super integrated coating भी की गई है means जो optical होते है उसमें multi coating होती है जो sharpness और quality में improvement लाती है lens में दोस्तो stepping motor का use किया गया है जो की बहुत जादा fast है बहुत जादा smooth है और autofocus की बात करो तो बहुत ही fast autofocus काम करता है और साथी साथ lens internal focus भी करता है खास कर दोस्तो lens 9 blade की opening दी गई है means जो bokeh आना है वो बहुत ultimate आना है दोस्तो defocus की बात करे blur effect की बात करे बहुत अच् lens की अगर मैं weight की बात करूँ तो सिर्फ 415 ग्राम का यहाँ पे lens का weight दिया गया है और filter size की बात करूँगा तो यहाँ पे 62 mm का filter size दिया गया है साथी साथ जो autofocus का जो manual का जो ring है lens का उसको आप customize कर सकते हो आप अपनी मर्जी से उसे ISO कस्टमाइज कर सकते हो aperture बना सकते हो exposure compensation आप अपने according उसे कस्टमाइज भी कर सकते हो बात की जाए अगर आप 50 mm को जो उनके full frame के जो camera है Z5, Z6, Z62 और बात करो जितने भी upper model की mirrorless के अगर आप उनके साथ use करते हैं जो 5 stop का VR का support है वो proper lens के साथ आपको मिलने वाला है यहाँ पे बात करें lens के aperture के बारे में तो देख मुझे performance लगाना वो मुझे A1 performance लगा यहाँ पे मैं बात करो portrait photography या फिर cinematography की बात करो तो आप बहुत अच्छा shoot कर सकते हैं मैंने जो shoot किया है कुछ simple video shoot किये हैं कुछ photo shoot किये हैं जो मुझे quality मिलिये ना बहुत ही बढ़िया मिला है मुझे performance A1 रहा है autofocus की बात करो काफी ज shot खास कर ऐसे जगह आपको मिलता है या फिर night में पीछे बहुत सारे lighting होती है या फिर आपको create करनी पड़ती है तो ऐसे जगह मिलने वाला मैंने इसके image sample देखे हैं बहुत सारे website में पढ़ा है जो boke effects है काफी ultimate बनने वाले हैं बहुत अच्छा आपको यहाँ बलर effect मिलने वाला है दोस्तों लैंस में दोस्तों एक आपको हुड भी जरूर मिलेगा दोस्तों और काफी लोग कहते हैं कि यार देखिए खली शोभा बढ़ाता है सामने में लगा देते हैं बट ऐसा नहीं है हुड हमारे बहुत काम आता है और कोशिश कीजिएगा कि इसको आप हमेश ज़्यादा सेप्टी करता है डैमेज प्रूफ का काम करता है मैंने बहुत सरे केस्ट देखे हैं और साथ यूवी फिल्टर भी काफी अच्छा डैमेज पूप का काम करता है अई होब दोस्तों मैंने जितना इन्फोमेशन आपके साथ शेयर किया आपको अच्छा लगा तीकि अब मैं आपके साथ ना कुछ फोटो और वीडियो शेम्पल आपके साथ में शेयर करूंगा जो मैंने स्टूडियो में अपने यहाँ पे शूट किया है फोटो और वीडियो का लास्ट में हम बात करेंगे थोड़ी से और कि लैंस में और क्या प्लस पॉइंट है झाल आपके साथ जो मैंने सेंपल शेयर किया आपको पसंद आया होगा और अगर मैं पर्फोर्मेंस की बात करो अगर आप डिसीजन जानना चाहते कि अधाया चाहता है उसलिए मैंने जो निकान के Z50 के साथ जो लैन्स पर्फोर्मेंस की बहुत ही बढ़िया पर्फोर्मेंस मुझे लगा है सबसे पहले अगर बात की जाए कि वैडिंग में यूज करने लाइक है कि नहीं कि 100% ये वैडिंग में यूज करने लाइक है साथ ये साथ अगर आप सिर्फ और सिर्फ वीडियो के लिए लेना चाते हो या फिर्फ और सी portrait photography के लिए लेना चाहते हो तो A1 lens है दोस्तो especially दोस्तो अगर आप cinematography करना चाहते हो वीडियो shoot करना चाहते हो तो बहुत ही perfect lens है जो बहुत ज़ादा अच्छा है इस lens में वो यह है कि जो lens है दोस्तो बहुत ज़ादा sharp है और बात करें corner to corner sharpness की तो बहुत ही बढ़िया है और बात करें breathing के बारे में जीरो focus breathing दी गई है great bokeh bokeh बहुत बढ़िया आने वाला है defocus blurness की बात करो तो बहुत बढ़िया है color contrast की बात करो तो बहुत ही बढ़िया इसमें देखिए मैंने बात किया तना super integrated coating के बारे में तो देखिए color contrast बहुत बहुत बहुतरी नाने है बात करें इसके autofocus के बारे में तो देखिए बहुत ज़्यादा silent है smoothly काम करता है focusing बहुत ज़्यादा fast और accurate है दोस्तो और बात करें weather seal के बारे में weather seal मैंने वैसे बताया नहीं है धूल नमी dust कुछ भी हो हर तरब से यह ready है हर मौसम के लिए ready है इसके हर एक हिस्से में बहुत अच्छी sealing की गई है means अगर आप धूल dust में जाते हो अगर इसमें चिपकता भी है तो no problem यह weather seal है साथी साथ build quality की बात करें तो बहुत ही बढ़िया build quality है और बात करें weight को लेके बात कर रहा था कि 415 gram का है दोस्तों और बात करें other company का अगर 50 समय के compare की जाए weight को लेके तो थोड़ा सा heavy है यह अगर बात करो कि जो चीज़ थोड़ी से अच्छी नहीं लगी मुझे थोड़ा weight को लेके मुझे थोड़ा साथा डाउट था क्योंकि जब मैंने Nikon Z30 पे use कहता है इस lens को बहुत जादा heavy लग रहा था मुझे मतलब feel हो रहा था बिल्कुल और price की बात करो इस lens का तो देखे अभी जो डिसकाउंट चल रहा है बहुत बढ़िया डिसकाउंट चल रहा है यह 35K के अंदर आपको डिसकाउंट करके यह lens मिल जाएगा compare करो अगर other brand के company के 50 mm से देखे वो compact and lightweight है यह lightweight तो नहीं है बट compact तो है थोड़ा बहुत बट lightweight उतना नहीं है थोड़ा सा heavy मुझे लगा देखिए हो सकता है कि इसमें और भी कमी हो क्योंकि मैं जितना भी review आपके साथ share करता हूँ शायद वो 100% review नहीं होता है क्योंकि देखिए normal focusing, normal photos ही में shoot करता हूँ अगर आप studio में हैं अगर आप studio में use कर रहे हो outdoor use कर रहे हो तो आप इसके जो negative point है बहुत अच्छे से जानते होंगे क्या क्या हो सकते हैं कुछ अगर ऐसा होता है तो आप मुझे comment करके जरूर बताईएगा दोस्तों final decision आपको बताने के बिल्कुल भी जरुवत नहीं है आपने कई बार सुन लिया है जो lens है वो even है बहुत बढ़िया है wedding के लिए आप 100% purchase कर सकते हो साथ ही साथ अगर आप के पास full frame है और आपने social platform के लिए अगर purchase कर रखा है आप YouTube में videos create करते हो real short Instagram real shoot करते हो तो ये lens बहुत ही perfect lens है दोस्तों आप बिल्कुल definitely इस lens को purchase कर सकते हो video आपको कैसा लगा comment करके जरूर बताईए इसके बाद भी अगर कुछ भी आपको समझ नहीं आया है कुछ पूछना चाते तो comment करके जरूर बता दीजीगा उसका reply में जरूर दे दूँगा थोड़ा सा busy रहता हो दोस्तों इस बज़े से मैं hand to hand मतलब comments के जो reply नहीं दे पाता हो एक भाई आज नराज हो रहे थे कि यार आप तो comments का reply नहीं करते हो तो भाई sorry उसके लिए तो मैं थोड़ा सा ना आज कल थोड़ा busy हूँ थोड़ा और भी काम करने पड़ते इस बज़े से मैं क्या ना आपको मैं तुरंत reply नहीं कर पाता हूँ बट जब भी मैं बैठता हूँ पूरे comments के reply में एक बार में कर देता हूँ उसके लिए आप tension मत लीजे दोस्तों काफी अच्छा लग रहा है कि इस समय मुझे इस्टाग्राम पे भी बहुत ज़दा प्यार मिल रहा है आपका बहुत ज़दा सपोर्ट मिल रहा है और 10K भी complete हो गए है उसके लिए भी दिल से आप लोगों का शुक्रिया कि आप इतना प्यार और सपोर्ट करते हैं ऐसे प्यार और सपोर्ट बनाए रखी आपके लिए हमेशा कुछ न कुछ इंटरोस्टिंग में लाता रहूंगा दोस्तों अगर आपने मुझे इस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पे भी मुझे फॉलो कर लीजे क्योंकि वहाँ पे भी कुछ न कुछ टीप्स और ट्रिक्स आपके साथ में शेयर करते रहता तो चलिए दोस्तों वीडियो आपको कैसे लगा कमेंट करके जरूर बता दीजेगा और हाँ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजेगा अपने दोस्तों के साथ दोस्तों चैनल पे अगर आपने पहली वार विजिट किया है तो सस्क्राइब जरू कर लेना वीडियो बनाओ आपसे कोई वीडियो मिसना हो जाए चलिए दोस्तों एक नए वीडियो में जल्दी आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए गुड़ बाई